नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपकी एक ऐसी गलतफहमी दूर कर रहा हूं जो कि 99% लोगों को है, जिनका भी पीएफ कटता है उन्हें ये गलतफहमी है ही है। मैं आपको यहां विद प्रूफ लाइव दिखाऊंगा, तो आप ध्यान से मेरी वीडियो को देखिएगा। उससे पहले नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सागर है, मैं PF Consultant हूं। यहाँ पे बहुत सारी गलतफहमियों को दूर करता हूँ। साथ में अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम हो आप चैनल पे जाइए, playlist में जाके आप देख सकते हैं। और अगर आपको पर्सनल कंसल्टेशन की ज़रूरत हो, आप यहाँ पे फीस पे करके मुझे एज ए एक्सपर्ट कंसल्ट करना चाहें तो वो भी आपके लिए पॉसिबल है। तो मैं आपको जो दिखा रहा हूँ ध्यान से देखिएगा। मेंबर होम पे जब हम आ रहे हैं, मैं आपको लेके जा रहा हूँ सर्विस के अंदर में। सर्विस के अंदर में अगर आप देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि एक मेंबर ने सर्विस करी थी 2014 से 2016 तक। तो मिसकंसेप्शन क्या है? मिसकंसेप्शन ये है कि अगर आप तीन साल तक पैसा नहीं निकालोगे तो आपको ब्याज मिलना बंद हो जाएगा, मतलब तीन साल तक ही ब्याज मिलता है। ये एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है जो हर जगह फैलाया जाता है। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि सात साल के बाद पेंशन में इंटरेस्ट आना बंद हो जाता है और कोई भी कंट्रीब्यूशन ना हो तो आपको ब्याज सिर्फ तीन साल तक मिलता है। ये 99% लोगों को ऐसा लगता है, लेकिन ये बिल्कुल ही गलत है। मैं आपको यहाँ प्रूव करके दिखा रहा हूँ। देखिए, एक मेंबर जिनका कंट्रीब्यूशन 2016 में आना बंद हो गया, क्या उनकी पासबुक के अंदर पैसा आ रहा होगा? मैं आपको दिखा देता हूँ। हम पीएफ पासबुक पे आए हैं, हम यहाँ पे पासबुक पे टच करते हैं। पासबुक पे टच करने पे हम अगर नीचे जा रहे हैं तो हमें नज़र आ रहा है कि यहाँ पे मेंबर का जो कंट्रीब्यूशन आया है वो सिर्फ और सिर्फ 2016 तक आया है। जैसा कि आपने सर्विस में देखा था कि अप्रैल 2016 तक पैसा आया है। उसके बाद जो आप लोग जानते हो, आप जानते हो कि तीन साल तक पैसा इंटरेस्ट जो है जमा होता है, तो 2017 में जमा होना चाहिए, बिल्कुल जी जमा हुआ है, ये रहा। 2017-18 का पैसा जमा हो गया, 2018-19 का पैसा जमा हो गया, 2019-20 का पैसा जमा हो गया। लेकिन इसके बाद का देखिए, 2020-21 का भी पैसा जमा हुआ है, 21-22 का भी जमा हुआ है और यहाँ पे 22-23 तक का भी पैसा जमा हुआ है। आपके सामने मैं आपको प्रूव करके दिखा रहा हूं कि भले ही आपका पीएफ के अंदर पैसा जमा होना बंद हो जाए, भले ही आपकी कंपनी आपके पीएफ में कंट्रीब्यूट नहीं कर रही है, उसके बाद भी आपको ब्याज मिलता रहता है। ब्याज मिलने की कोई तीन साल की समय सीमा नहीं है। अगर आप दस साल भी उसमें रखे रहेंगे तो आपको ब्याज मिलता रहेगा। और मज़े की बात यह है कि अगर आप सात साल तक पीएफ अपना नहीं निकालेंगे तो जो भी आपका पीएफ का प्रिंसिपल अमाउंट है वो पीएफ का प्रिंसिपल अमाउंट दो गुना हो जाएगा। मेरी बात पे यकीन मत कीजिएगा, मैं आपको प्रूफ दिखा रहा हूँ। आप यहाँ देखते हैं कि टोटल बैलेंस आपका 47,000 है। इस 47,000 के अंदर बताया गया है कि आपका एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर शेयर यहाँ पे लिखा हुआ है और लिखा गया है कि आपका इंटरेस्ट कितना है। तो आप देखेंगे तो टोटल बैलेंस में से बाईस हज़ार रुपये आपके इंटरेस्ट के ही हैं। तो आप देख सकते हैं आपके सामने की घटना है कि यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ पच्चीस हज़ार रुपये पीएफ के ऊपर में आपको बाईस हज़ार रुपये का ब्याज दिया गया है और ये बाईस हज़ार रुपये का ब्याज ऑलमोस्ट आपका डबल हो चुका है। आपको अगर नीचे मैं दिखाऊं, देखो 2016 में ब्याज मिला था तेईस सौ रुपये, यहाँ देखना 2016 में तेईस सौ रुपये, फिर पच्चीस सौ रुपये, फिर सत्ताईस सौ रुपये और आज जो है ब्याज मिलता है पैंतीस सौ अस्सी रुपये। अगर ये अभी भी अपना पीएफ नहीं निकालते हैं तो भी इनका इंटरेस्ट आता रहेगा। यहाँ पे जो समरी दी जाती है ये 12 सालों की दी जाती है। तो जैसे मान लो 2023 हो गया, फिर 2024 हो गया, तो ये इधर सरकता जाएगा। यहाँ 2014, फिर 15, फिर 16, ऐसे करके आपका ब्याज बढ़ता जाएगा। इसमें आपको मैंने प्रूव करके दिखाया कि तीन साल वाली बात टोटली गलत है। आपको जो इंटरेस्ट है वो कंटिन्यू पीरियड में मिलता रहता है। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि अगर आप इतने लंबे समय तक पीएफ नहीं निकालते हैं और उसके बाद आप जाते हैं निकालने के लिए, तो एक तरह से ये समझा जाता है कि भाई आपने इतने समय तक नहीं निकाला था, इस चीज़ की हमें जो है वजह बताइए, और ऐसे में आप जिंदा हैं, इस चीज़ का आपको प्रूफ देना पड़ता है। प्रूफ के तौर पे आपको आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी जाके वहाँ पे जमा करनी पड़ती है, पैन कार्ड की फ़ोटोकॉपी जमा करनी पड़ती है, तब जाके आपका फाइनल सेटलमेंट दिया जाता है। तो अगर मेरी एडवाइस आप माने तो पीएफ में पैसे मत रहने दीजिएगा, पैसे निकाल लीजिए, उसे आप एफडी में बना देंगे, एफडी में भी आपको इतना ही कुछ मिल जाएगा। ठीक है, पीएफ के अंदर में पैसा रखना सेफ थोड़ा नहीं होता है। इनकी जो मान लो कि महीने में दो तीन महीने तो वेबसाइट बंद रहती है, अगर फॉर्म भरोगे कोई ना कोई ऑब्जेक्शन आ जाएगा, प्रॉब्लम आपको आ सकती है। इसलिए अगर आप लंबे समय तक आपने छोड़ रखा हो तो मत छोड़ो, उसमें से पैसा निकालना आपके लिए प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों के लिए सेफ रहेगा। कैसी लगी है ये वीडियो आपको ज़रूर कमेंट में बताएं, और मेरा यहाँ काम है आपको बेस्ट जानकारी प्रोवाइड करना। अगर आपको लगा हो कि बेस्ट जानकारी मिली है और अगर आप पीएफ ईएसआई कंसल्टेंट बनना चाहें तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं कंसल्टेंट कोर्स के अंदर में, जहां मैं आपको एक एक चीज़ प्रैक्टिकली सिखाता हूं, समझाता हूं। मिलते हैं अगली जानकारी वाली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।